बिसमिल्लावराइब रहीम, असलाम लेकुम, लुना 2.0 के एरडॉप जो हैं वो बहुत से लोगों को मिल चुके हैं, लेकिन आप इसे बहुत से लोगों के क्वेस्टन्स थे, मेरे प्रीविज वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ रहे थे कि लुना 2.0 का एरडॉप हमें ये आचुके हैं, ये कि टेरा स्टेशन का जो वालट था, उसमें भी बहुत से लोगों को इनका एरडॉप मिल चुका है, तो वो भी हम देखेंगे कि एरडॉप में कितने लुना हमें मिले हैं, और आज की वीडियो में ये भी बताऊंगा, कि प्री एटक से पहले और पोस इसमें इनाश्मन करने चाहिए, तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं, यहां मैंने आपके सामने टेरा लूना का जो स्टेशन है, टेरा स्टेशन वालट उसको मैंने उपन किया हुए, जहां आप टेरा लूना की टोकन्स को होल्ड कर सकते हैं, स्टेक कर सकते हैं और NFTs जो हैं वो आप यहां जो है वो अपनी स्टॉर कर सकते हैं तो यहां मैंने Tira Luna के tokens hold कियो हुए थे long term के लिए पहले मैं आपको history बता दू इसकी कि मैंने Tira Luna के जो token है वो 2021 से hold कियो हुए थे और जब उनकी price नेरी 15 तू 20 डॉलर पर थी तो तब से मैं इसको hold करके बैटा था मैंने थोड़े से बीच में से sell करके profit बीबुक किया था बट मैंने again rebuy कर लिये थे तो यहां जो है वो Tira Luna जो मेरे पास थे उसमें से जो उनके रिल डॉप हुआ है वो मुझे automatically मेरे wallet में मिल चुका है यहां आपको 13 Luna token जो है वो available नजर आ रहे है जो कि मैं अभी चाहूँ तो sell कर सकता हूँ उसके बाद यहां आप नीचे देखो तो यहां Westing लिखा हुआ है और उसके नीचे Luna token 30.9 लिखा हुआ है और यहां Wested period जो है वो भी लिखा हुआ है यहां जब release होगा तो वो किस date कोगा वो यहां लिखा हुआ तो यहां देखें release date है 24 November 2022 से लेकर 23rd में 2023 में यहां 2023 में 7.7 Luna token मेरे release होंगे जो कि सिर्फ 25% है और बाकी के 23 Luna token होंगे जो कि 75% बनता है इनका वो मेरे 2024 के last November में जाकर होंगे नेरले about 2025 तक मेरे यह जो token है यहां stake हो चुके है यहां जो है वो यह hold हो चुके है यह मेरे पास अब नहीं आएंगे यहां कि आएंगे तो अब से 3 साल बाद आएंगे अभी 2022 चल रहा है इसके अब 2025 तक आ जाएंगे यहां कि 2024 के last में यहां आप देख सकते हो नूबर अब यहां हम बात कर लेते हैं जिन लोगों को यह एरड्रॉप नहीं मिला ठीक है एरड्रॉप ना मिलने की वज़ा से यहां हम देख सकते हो पावर्ड बाई टेरा लोगों को ओफिशल यह ट्विटर अकाउंट है यहां उन्हें बोला है अटेंशन लोगों अरड्रॉप रिसेप्शन वी आर अवेर अट सम्हें रस्तीवड लोगों को देख सब्सक्राइब और एक्स्पक्राइब कहां बोला था उसका भी मैं आपको यहां बता देता हूं इन्हों ने जो दिएरा लोना देने थे वो इस तरह देने थे प्री अटेक एउस्टी होल्डर्स को 0.018 इस तरह यह आमाउट मिलनी थी जो नए वाले थे उसके बाद प्री अटेक लूना जिन्होंने बहुत लोंग ट्रम से होल बाइंग की हुई थी अब मैं प्री अटेक में आता हूँ कि मैंने क्योंकि ये अटेक होने से काफी अर्था पेले के लेकर रखे हुए थे तो मुझे जब 1.034 जो है वो एक टोकन के बदले में इतना 1.03 टोकन मिलेगा और जो पोस्ट अटेक यानि कि जब ये सीन शुरू हुआ है लूना टोकन पे जब ये गिरना सुरू हुआ है और ये सारे महामलात हुए है तो उस दोरान जिन्होंने बाइ किया और होल्ड किया हुआ था अब तक सेल नहीं किया और होल्ड किया था अब तक उनको 0.0235 और उतके बाद पोस्ट अटेक लूना होल्डर जो है उनको 0.00015 मिलेंगे जो कि बहुत कम अमाउंट है क्योंकि वन डॉलर पर जब लूना था तो बहुत ज़्यदा लोगों ने बाइंस की हुई थी और मैं खुद मैंने यूट्यूब चैनल पर भी देखे हैं बहुत से लोगों ने वन डॉलर से फाइव डॉलर तक जो प्रॉफिट बूबुक किये थे लेकिन कुछ लोगों ने उनसे इंस्पारेशन हासल करके जह हो इसको होल्ड भी किया हुआ कि भई अब वन से फाइव तक गया यहां से अब टैन डॉलर तक भी जा सकता है तो लेकिन यहां से जो है वो मसला बना और मजीद जो है वो लोना टोकन घिर गया था तो उनके लिए जो है वो यह बड़ी मुश्किल बात होगी कि उनको इतना कम लोना दिया जाए तो यह सीन है कुछ इस तरह जो है वो एर ड्रॉप इसका हुआ है अगर आप लोगों को कम मिले है तो आप लोगों को टीरा लोना टोकन जो है वो अब मिल जाएंगे उसके बाद यहां एक और चीज जो है वो आप यहां देख सकते हैं इन्होंने सारा थ्रग लिखा हुआ था अपने ट्विटर अकाउंट पर भी भी अवैलेबल है कि टीरा लोना की ब्लॉकचेंग जो है वो अगें स्टार्ट हो चुकी है और यहां से आप जो है वो सारी च ज्यादा अमाउंट जा है वो आपकी स्टेक पर लगा दी गई है और वेस्टेड है यानि कि वो आपने सेल नहीं कर सकते ना है कहीं और ट्रांसफर कर सकते जाहने जैसे कि आप यहां देख सकते हो वेस्टेंग में मेरे 30 लोना टोकन पड़े हुए है और जो अवेलेबल को 14 लोना की ठीक है और अगर मैं बात करूं 13 प्लस 30 तो अनमुस्ट यह 43-44 बनते हैं लोना टोकन तो 44 लोना टोकन के अगर प्राइस देखे तो 38 डॉलर बनते हैं जो कि अभी यह 8.6 डॉलर पर चल रहा है आने वाले वक्त में अगर यह मजीद क्रैश कर जाता है तो क्या यहां आप लोगों को एक एडवाइस जो कि मैंने वीडियो के स्टार्ट में बोला था वो यही दूँगा कि आपने लुना टोकन अभी बाइर नहीं करना है क्योंकि अभी इसका कोई भी ऐसा यूजगेस नहीं बनके आ रहा कि जिसको हम होल्ड कर सकें रूमर्स हैं कि डू प्रूफ करके लाएंगे और इसको जो है वो स्टेबल कोई रखेंगे तो इस तरह अगेन अपिये जाएगा और अगेन जो हम हन्हीं लोगों की सोच है जिन्होंने लॉस किया है प्रोफेशनल और बिग वेल्स और जो अच्छे ट्रेडर्स हैं उनकी यह सोच नहीं है वो कि इसका कोई अच्छा यूज कि जब तक नहीं बन के सामने आता तब तक कोई भी इसमें बड़ी इंवेश्मेंट नहीं आएगी तो अभी तक अगर हम देखें कि इसमें कितनी इंवेश्मेंट आ चुकी है और इसका कितना मार्केट कैप बन चुका है तो यहां मैं ऑपन क कर सकते हैं लेकिन अभी के लिए मेरी आप लोगों को यह डवाइस है कि जब तक कोई अच्छा यूज केस बनकर नहीं आता आप इसमें इंवेश्मेंट ना कीजिएगा मैं आप लोगों के साथ वक्तन वक्तन इसकी अपडेट शेयर करता रहूं आने वाली वीडियो में त